Welcome, स्वागतम। उत्तराखंड बॉर्डर पर पिथौरागढ़ जिले में नेपाल की तरफ से कुछ लोगों ने भारत के धारचूला में तटबंध बना रहे श्रमिकों पर फिर से पथराव किया, जिसमें काम कर रहे श्रमिक किसी तरह जान बचाकर भागे। चिंता की बात है कि पटधार में नेपालियों ने 50 दिन में 12 बार भारत में पथराव किया है। लगातार हो रहे इस तरह की पत्थरबाजी की घटना से भारत के लिए आपातकाल से पहले काली नदी किनारे तटबंध बनाना कठिन हो गया है। भारत काली नदी किनारे कटाव वाले क्षेत्र में तटबंध बनाने का काम कर रहा है। नगर से सटे गोसदन क्षेत्र में सोमवार की शाम को काम कर रहे श्रमिकों पर नेपाल की तरफ से फिर से पथराव किया गया। इस दौरान श्रमिक किसी तरह जान बचाकर भागे। नेपाल की तरफ से पिछले 50 दिनों में पथराव की यह बारहवीं घटना है। इससे पहले नेपाल से किए गए पथराव में एक बार श्रमिक व जेसीबी चालक को गंभीर चोटें आई थी। दो जेसीबी मशीनें को भी पथराव से नुकसान पहुंचाया था। भारत नेपाल के अधिकारियों की संयुक्त बैठक व समाधान के भरोसे के बाद भी फिर से पथराव की घटना से सीमांत के लोगों में आक्रोश है। इधर तटबंध का काम कर रही एजेंसी के लिए अब विरोध के बाद जुलाई से पहले तटबंध का निर्माण करना कठिन हो गया है। नगर के बड़े हिस्से को काली नदी के कटाव का खतरा बना हुआ है। लगातार इस तरह की घटनाएँ ठीक नहीं है। नेपाल में पथराव कर रहे लोगों से सख्ती से निपटने की आवश्यकता है। नेपाल पहले ही अपने यहाँ तटबंध बना चुका है। अब भारत में हो रहे काम का विरोध गलत है। इनसेट कोर्ट प्रकरण पर पूर्व की घटनाओं की भी जानकारी दी गई थी। इस तरह की पुनरावृत्ति न हो सके इसके लिए नेपाल के अधिकारियों को कहा गया है। नेपाल की पत्थरबाजी से भारत में काली नदी किनारे किया जा रहा तटबंध निर्माण काम को प्रभावित किया जाना, तटबंध पटधार में नहीं बनने से पूरे नगर की सुरक्षा को खतरा है। लगातार नेपाल की पत्थरबाजी के कारण यहां पर भारतीय श्रमिकों के लिए बिना सुरक्षा के काम करना कठिन हो गया है। नगर में आपदा काल में काली के कहर के बाद काली नदी किनारे तटबंध बनाने का काम चल रहा है। मुख्यमंत्री की घोषणा के तहत काली नदी के किनारे धारचूला नगर की सुरक्षा को 77 करोड़ की लागत से नौ सौ पचासी मीटर तटबंध निर्माण का कार्य किया जा रहा है। 25 नवंबर से नेपाल के कुछ लोगों ने भारत में तटबंध के काम पर ऐतराज जताते हुए पत्थरबाजी शुरू की। दोनों देशों के अधिकारियों की बैठक व समन्वय से काम के भरोसे के बावजूद यह रुकी नहीं है।
तीन जनवरी 2023 को नेपाल नेपाली क्षेत्र से भारतीय मजदूरों पर पत्थरबाजी की घटना से नेपाल के अराजक तत्वों ने अपने इरादे साफ किए हैं। ऐसे में पत्थरबाजों के दबाव में घटखोला क्षेत्र में तटबंध निर्माण का कार्य नहीं होने से भारतीय लोगों में आक्रोश बढ़ रहा है। नेपाल की तरफ से मित्रता का धर्म नहीं निभाया जा रहा है। नेपाल के कुछ तथाकथित लोग राजनीति के चलते भारत नेपाल के रिश्ते को खराब करने की कोशिश कर रहे हैं। भारतीय नागरिकों को सुरक्षित रखने के कार्य में नेपाल के तथाकथित पत्थरबाज भी बाधा बन गए हैं। नेपाल के अधिकारियों से निर्माण कार्य को लेकर वार्ता की गई है। दोनों देशों के अधिकारियों के बीच सहमति बनी है। घटखोला में जल्द काम प्रारंभ होगा।